Welcome dear rockers, आज हम देखने वाले हैं जवाना मुल्लपूवम। मूवी की शुरुआत में हम इंडियन आर्मी के एक जवान गिरधर को देखते हैं जो अपने रिटायरमेंट होने के बाद घर लौटा है। वहीं दूसरी ओर हम गिरी की वाइफ जयश्री को देखते हैं जो गवर्नमेंट स्कूल में छोटे बच्चों को पढ़ाती है। वो एक मेहनती और जिम्मेदार पत्नी है जो अपने काम के साथ साथ अपने घर के कामों को भी बखूबी निभाती है। अब एक दिन किसी काम से उस जिले का पुलिस इंस्पेक्टर जिसका नाम सालमोन है वो उनके स्कूल में आकर प्रिंसिपल लक्ष्मी से मुलाकात करता है। इसके बाद जयश्री जैक नाम के एक छोटे बच्चे को प्रिंसिपल ऑफिस लेकर पहुंच जाती है जहां इंस्पेक्टर उनका वेट कर रही होती है। वहां आने के बाद इंस्पेक्टर सालमोन जैक और जयश्री को अकेले रूम में पूछताछ करने के लिए बुलाता है, जहां वो जैक से पूछता है कि बेटे तुमने अपने दोस्तों को जो वीडियो भेजा था वो तुम्हारे पास कहां से आया। ये सुनने के बाद पहले तो जैक बोलने से घबराता है, पर थोड़े लाड़ प्यार और समझाने के बाद आखिर वो कबूल कर ही लेता है कि जो अश्लील वीडियो उसने अपने दोस्तों के साथ शेयर की थी वो एक्चुअली उसके पापा के मोबाइल से उसको मिली। खैर अब जैक की बात सुनने के बाद इंस्पेक्टर थोड़ा शॉक हो जाता है और जयश्री से कहता है कि इसमें बच्चों का कोई दोष नहीं है, एक्चुअली ये गलती बच्चों के माँ बाप की होती है। और अब जैक ने जैसी गलती की वैसी गलती कोई बच्चा ना करे, इसलिए इंस्पेक्टर सालमोन जयश्री और प्रिंसिपल से एक मीटिंग अरेंज करवाने के लिए कहता है जिसमें सारे बच्चों के माँ बाप को साइबर क्राइम से अलर्ट रहने के लिए सुझाव दिया जाएगा ताकि उनका कोई भी असर उनके बच्चों के भविष्य पर ना पड़े। खैर ये सब हो जाने के बाद जयश्री अपनी बेटी दिया के साथ घर आती है और अपने घर के कामों में लग जाती है। और जहां बात करें दिया की, जो बहुत शरारती है, जिसे इंटरनेट पर नई नई चीजों को सुनना और देखना काफी पसंद है। अब अगली सुबह गिरी अपने काम को पूरा करके घर आता है, जहां वो देखता है कि जयश्री और दिया एक म्यूजिक टीचर के सामने बैठकर सिंगिंग प्रैक्टिस कर रहे होते हैं। अब जैसे ही गिरी आता है तो वो टीचर जल्दी से अपनी बच्ची कुची सिंगिंग खत्म करके वहां से निकल जाता है, क्योंकि गिरी का स्वभाव इतना अजीब है कि घर में आने वाले हर आदमी को वो शक की निगाह से देखता है कि कहीं उसकी पत्नी का किसी के साथ चक्कर तो नहीं है। और यही नहीं, अपनी पत्नी की हर बातों पर वो नजर बनाए रखता है, जिस वजह से इन दोनों का रिश्ता भी ठीक नहीं चल रहा होता है। इसी बीच गिरी को एक बात सताई जा रही होती है कि मैं रिटायर होकर घर आया, लेकिन मेरी पत्नी और बेटी दोनों भी मेरी केयर नहीं करते, और इसी टेंशन की वजह से वो काफी शराब पीता है। फिर वो कहीं जाने के लिए रेडी होता है। इसी बीच आता है इस कहानी का हल्का सा ट्विस्ट, जहां गिरी अचानक छींकने लगता है। इसको देखकर तुरंत जयश्री दौड़ी दौड़ी उसके पास आती है और किचन में रखे चमेली के फूलों को वहां से हटा देती है, क्योंकि गिरी को चमेली के फूलों से काफी एलर्जी है, जिनकी स्मेल आते ही वो अचानक छींकने लगता है। अब ये देखकर दिया अपनी माँ से पूछती है कि आखिर पापा की चमेली के फूलों के साथ दुश्मनी क्या है, जिसके जवाब में वो कहती है, और हम वो किस्सा देखते हैं जब गिरी और जयश्री की शादी हुई थी, लेकिन चमेली का गजरा पहनने की वजह से गिरी जयश्री को मंगलसूत्र पहनाते हुए अचानक छींकने लगा था, क्योंकि उसे चमेली के फूलों से एलर्जी थी। तो फिर क्या था, जब जब गिरी को चमेली की खुशबू आती है और उसे उसकी वजह से छींक आती है तो वो जयश्री को डांट लगाने लग जाता है। अब घर से निकलने के बाद गिरी अपने दोस्तों से मिलता है, जहाँ वो अपनी जिंदगी के थोड़े बहुत किस्से भी उनसे शेयर करता है कि रिटायरमेंट होने के बाद वो एक बैंक में सिक्योरिटी की नौकरी कर रहा है और उसकी बेबी भी गवर्नमेंट स्कूल में टीचर है। तो फिर क्या था, बहुत दिनों के बाद ये सभी दोस्त एक साथ होकर दारू पार्टी करते हैं और बड़े ही फिल्मी अंदाज में एक दूसरे के साथ नाचते हुए अपने दिन को एंजॉय करते हैं। खैर, अब अगले दिन सुबह गिरी अपने एक दोस्त से कहता है कि मुझे मेरे एक दोस्त का व्हाट्सएप डाटा उसके बिना मर्जी के हासिल करना है। जवाब में उसका दोस्त कहता है कि अगर उस पर्सन का नंबर हमें मिल जाए तो हम उसका डाटा हैक कर सकते हैं। एक्चुअली सच बात तो यह होती है कि गिरी को अपनी बीवी पर शक होता है और अपने दोस्त पर भी, इसलिए वो अपनी बीवी के व्हाट्सएप का डाटा चेक करना चाहता है, क्योंकि जयश्री ने अपने मोबाइल में पासवर्ड लगा के रखा हुआ है। घर में आने के बाद गिरी अपने शरीर पर एक अजीब किस्म का तेल लगाकर मालिश करने लगता है, जिसे वो आर्मी में होते हुए लगाया करता था। पर उस ऑयल की बदबू की वजह से जयश्री को ये सब कुछ पसंद नहीं आता, जिस वजह से उन दोनों में फिर बहस हो जाती है। खैर, अब स्कूल आने के बाद प्रिंसिपल साजन नाम के एक चीफ गेस्ट को बुलाती है, जो साइबर क्राइम की मुश्किलों को सॉल्व करने में स्पेशलिस्ट होता है, और वो बैठे तमाम टीचर्स और बच्चों के पेरेंट्स को सोशल मीडिया के स्कैमर्स और रैकेट्स के बारे में इन्फॉर्मेशन देता है और साथ ही साथ उन्हें अलर्ट रहने के लिए भी कहता है। तभी दूसरी ओर हम गिरी को देखते हैं, जिसकी मुलाकात बैंक में इंस्पेक्टर सालमोन के साथ होती है, जो उसे कहता है कि तुम्हारी बीवी ने मुझे तुम्हारे बारे में बताया था। अब ये सुनकर गिरी सोच में पड़ जाता है कि आखिर जयश्री और इस इंस्पेक्टर का क्या रिलेशन है। यहाँ जयश्री मौजूद सभी लोगों के लिए एक कमाल का गाना भी गाती है। ये सुनकर वहाँ मौजूद सारे लोग बहुत खुश हो जाते हैं। वेल, इसी के साथ कुछ दिन बीत जाते हैं और एक दिन रात के वक्त गिरी देखता है कि जयश्री अपने पैरों पर बॉडी लोशन लगा रही है और इस वक्त उसे वो नाइटी कॉस्ट्यूम में काफी हॉट भी लग रही होती है। ये देखकर गिरी के मन में थोड़ा हलचल होती है, पर वो जैसे ही उसके पास आता है तो जयश्री के बालों में लगी हुई चमेली की खुशबू से उसको फिर से छींक आनी शुरू हो जाती है और इससे नाराज होकर वो चला जाता है। पर कहीं ना कहीं इसका दुख जयश्री को भी होता है, जिस वजह से वो फिर से अपने पति से कमरे में मिलने के लिए जाती है। पर गिरी ऑलरेडी दारू पी के सो चुका होता है, जिस वजह से वो फिर से अपनी बेटे के कमरे में आकर सो जाती है। अगले दिन गिरी अपने पड़ोसी को ड्रॉप करने के लिए जा रहा होता है तो वो उसे कहती है कि आजकल तुम्हारी बीवी काफी लोगों से मिलने लगी है और वो आजकल काफी ऑनलाइन भी नजर आ रही है। यह सुनने के बाद तो गिरी के मन में और भी शक पैदा हो जाता है। अब उस औरत की बातें सुनकर गिरी के मन में शक और भी बढ़ चुका है, इसलिए वो जयश्री के हर मूवमेंट पर नजर बनाए हुए है। अब काम करते वक्त जयश्री को प्रिंसिपल लक्ष्मी का कॉल आता है, जो उसे कहती है कि आने वाले क्रिसमस सेलिब्रेशन के लिए मुझे एक वीडियो एडिटिंग करके चाहिए, जिसकी जिम्मेदारी वो जयश्री को सौंप देती है और जयश्री भी वो काम करने के लिए मान जाती है। अब थोड़ा फ्री होने के बाद जयश्री बच्चों को ऑनलाइन पढ़ाने लगती है, पर तभी अचानक लाइट जाने की वजह से उसका वो काम अधूरा रह जाता है और वो बाहर चली जाती है। तभी गिरी उसका मोबाइल को चेक करने के लिए चुपचाप वहां पर आता है, तो वहां पर तो पासवर्ड होता है, इस वजह से उसे कुछ खास पता नहीं लगता। अब जयश्री घर पर आने के बाद उसे कहती है कि तुम्हारे दोस्त बाबू के फादर की डेथ हो गई है, क्या तुम वहां नहीं जाओगे? जवाब में गिरी कहता है कि उसने मुझे बुलाया नहीं तो मैं क्यों जाऊं। लेकिन बेचारी जयश्री अपने पति की इज्जत रखने के लिए अपनी बेटी के साथ बाबू के घर चली जाती है, जहां जयश्री को देखकर गिरी के दोस्त उसे गिरी के बारे में पूछते हैं तो वो उन्हें झूठ बोलकर उस बात को टाल देती है। अब वहां से आने के बाद जयश्री गिरी को बताती है कि तुम्हारा दोस्त एक नंबर के नशेड़ी है, जो अपने बाप के मरने पर भी अपने दोस्तों के साथ दारू पी रहा था, जिसके थोड़ी देर बाद गिरी अपने दोस्त बाबू को कॉल करके कहता है कि मेरा बाप मरने पर मैंने सारे दोस्तों को दारू पार्टी दी थी, लेकिन तुम्हारे बाप के मरने पर तूने मुझे नहीं बुलाया। इतना कहकर वो कॉल काट देता है। खैर, अब अगले दिन जयश्री गिरी को एक गुड न्यूज़ देती है, जिसमें वो कहती है कि हमारी बेटी का ड्रामा एकेडमी में सिलेक्शन हो चुका है। ये सुनकर गिरी काफ़ी खुश होता है और अपनी बेटी दिया को लेकर अगले दिन निकलने वाला होता है। तभी अचानक जयश्री का म्यूज़िक टीचर वहाँ पर टपक पड़ता है और ये देखकर गिरी के अंदर बहुत गुस्सा आता है और जाते वक्त वो जयश्री को घूरते हुए निकलता है। अब इन सारी बातों को उनकी पड़ोसी ऑब्जर्व कर रही होती है, जो अपने पति से कहती है कि गिरी के जाने के बाद भी जयश्री उस म्यूज़िक टीचर के साथ पता नहीं क्या कर रही होगी, क्योंकि उस म्यूज़िक टीचर को काफ़ी वक्त हो गया है और ये पड़ोसी भी पता नहीं कैसी है, दूसरों के घर में तांग झाँक करती ही रहती है। अब रात के वक्त हम गिरी को देखते हैं, जिसे इंस्पेक्टर सालमोन कॉल करके कहता है कि जल्दी बेंगलुरु में एक नेशनल बैंक ओपन होने वाला है, जिसके लिए तुम्हें नौकरी ज्वाइन कर लेनी चाहिए। लेकिन गिरी इंस्पेक्टर की बातों को इग्नोर करते हुए फ़ोन काट ही देता है, क्योंकि उसे सालमोन पर पहले ही शक है कि वो मेरी पत्नी के साथ कुछ गलत ना कर रहा हो। तभी दूसरी ओर हम जयश्री को देखते हैं, जो क्रिसमस डे पर लगने वाले वीडियो की एडिटिंग का काम कर रही होती है। तभी उसे गिरी कॉल करके परेशान करने लगता है और शक के मारे उस पर आरोप लगाने लगता है कि आजकल तुम कुछ ज़्यादा ही बिज़ी रहने लगी हो। अब ये अजीब बातें सुनकर बेचारी जयश्री काफ़ी इमोशनल हो जाती है और अपना काम ही रोक देती है। लेकिन थोड़ी हिम्मत करने के बाद जब जयश्री फिर से कंप्यूटर की स्क्रीन को ओपन करती है तो अचानक उसकी स्क्रीन पर एक पॉन साइट ओपन हो जाती है, जिसे बार बार क्लोज करने और कैंसिल करने पर भी वो स्क्रीन हटती नहीं। अब इससे परेशान होकर जयश्री पीसी को ही शट डाउन कर देती है। अब उस पॉन साइट के डर से जयश्री बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है और प्रिंसिपल का दिया हुआ प्रोजेक्ट भी कंप्लीट नहीं हो पाता, जिसके थोड़ी देर बाद वो अपनी बेटी दिया को कॉल करके इस बारे में पूछती है। तो दिया को कुछ समझ में नहीं आता तो वो कहती है कि वीडियो कॉल पर स्क्रीन शो करो। पर दिया जैसी छोटी बच्ची को ये सब दिखाना अच्छा नहीं था, इसलिए जयश्री उसको कहती है कि सब कुछ ठीक हो गया और ये कहकर वो कॉल काट देती है। अब जयश्री फिर से एक बार उस पॉन साइट को हटाने की कोशिश करती है, लेकिन अचानक उसके कंप्यूटर को साइबर पुलिस द्वारा चेक कर लिया जाता है और उनतीस हज़ार का जुर्माना लगा दिया जाता है। ये देखकर बेचारी जयश्री और भी डर जाती है। इससे निपटने के लिए वो अपने दोस्त पाथू को फ़ोन लगाती है, लेकिन वो भी जयश्री की कुछ खास मदद नहीं कर पाती। और जहाँ बात करें गिरी की तो वो तो भैया दारू पी के मस्त सो रहा होता है, जिसे कॉल पर बोलने तक की फुर्सत नहीं होती। अब जयश्री को समझ में नहीं आता कि आखिर इस फालतू वेबसाइट की परेशानी से कैसे निपटूं। तभी वो उस जुर्माने को भर के इस परेशानी को हल करने की कोशिश करती है, लेकिन उस साइबर क्राइम द्वारा दिए गए जुर्माने को भरने के लिए जयश्री के पास इतने पैसे नहीं होते, इसलिए वो अपने साथ काम करने वाली टीचर ईशा को कॉल करके उससे बीस हज़ार रुपए सेंड करने के लिए कहती है। बैंक में पैसे आ जाने के बाद जयश्री ऑनलाइन पेमेंट करने की कोशिश करती है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उस पेमेंट को सिर्फ़ क्रेडिट कार्ड के द्वारा ही एक्सेप्ट किया जा सकता है। ये देखकर जयश्री का ये प्लान भी फ्लॉप हो जाता है और वो एक नई उलझन में फंस जाती है। अब सरदर्द की वजह से जयश्री कंप्यूटर के सामने ही सो जाती है। जैसे ही सुबह होती है तो पुलिस जयश्री का पता लगाकर उसके घर पहुँच जाती है और उसे गिरफ़्तार करके लेके जाती है, जहाँ सारे मोहल्ले के लोग उसे गंदी नज़र से देख रहे होते हैं और यही नहीं, उसकी बेटी और गिरी भी वहाँ पहुँच जाते हैं, जो जयश्री को देखकर एकदम शौक हो जाते हैं।
और तभी जयश्री की नींद खुलती है और पता चलता है कि यह हकीकत नहीं बल्कि एक डरावना सपना था। खैर, सुबह फिर से एक बार जयश्री कंप्यूटर को ओपन करके चेक करती है, लेकिन अब तक वो पॉर्न साइट वहाँ पर वैसे की वैसी मौजूद है जो अब तक रिमूव नहीं हुई। इससे परेशान होकर जयश्री अपने स्कूल में काम करने वाली एक लेडीज स्टाफ के पास जाकर साइबर एक्सपर्ट साजन का नंबर मांगती है, जो उस दिन चीफ गेस्ट बनकर उनके स्कूल में आया था। अब फाइनली नंबर हासिल करने के बाद जयश्री उसे घर जाकर कॉल करती है और वो पॉर्न साइट की तमाम बातें उसको बता देती है जो कल रात हुई थी। ये सुनकर साजन उसे चिंता न करने के लिए कहता है और जितना जल्दी हो सके उसकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर देने का आश्वासन देता है। अब थोड़ी देर के बाद दिया जयश्री को कॉल करके कहती है कि मेरा फाइनल राउंड का कंपटीशन पूरा हो जाने के बाद पापा और मैं दोनों बहुत जल्द आने वाले हैं। अब ये सुनकर जयश्री की चिंता और बढ़ जाती है क्योंकि उसके पास वक्त बहुत कम है और ऑपरेटर साजन अपने बताए मुताबिक अब तक वहां नहीं पहुंचा है। अब हम गिरी को देखते हैं जो अपने दोस्त बाबू के बुलाने पर उनके अड्डे पर दारू पार्टी करने के लिए पहुंच जाता है। इसके बाद उन सभी गंजेड़ी दोस्तों की दारू पार्टी शुरू हो जाती है और मौसम खराब होने की वजह से बारिश भी। वह इसी के साथ हम साजन को देखते हैं जो जयश्री के घर का रास्ता ढूंढते हुए वहां पहुंच जाता है, लेकिन बारिश में गीला होने की वजह से जयश्री से कमरे में जाकर कपड़े चेंज करने की रिक्वेस्ट करता है। अब जैसे ही वो कपड़े बदलकर बाहर निकलता है तभी उसकी नजर गिरी के लाए हुई शराब पर पड़ती है, जिसके एक दो पैग लगाकर वो भी अपने अंदर का बेवड़ा शांत कर लेता है और अपने मोबाइल को चार्जिंग पर लगाकर बाहर आता है। अब कंप्यूटर को ऑन करने के बाद उस पॉर्न साइट को रिमूव करने की कोशिश करने लगता है और कहता है कि इस प्रॉब्लम को सॉल्व होने में दो घंटे का टाइम लग सकता है, इसलिए आप खुद को थोड़ा टेंशन फ्री रखो और थोड़ा फ्रेश होके आ जाओ ताकि आपको थोड़ा रिलैक्स मिले। साजन की यह बात मानकर जयश्री अपने कपड़े चेंज करने के लिए उसी रूम में चले जाती है और अपने कपड़े चेंज करने लगती है। अब यहाँ पर आता है एक चौंकाने वाला ट्विस्ट, जहां हमें पता चलता है कि जिस साजन को हम भोला समझ रहे थे वो एक नीच इंसान है जिसने उस कमरे में अपने मोबाइल का कैमरा ऑन करके रखा हुआ है और उसका लाइव टेलीकास्ट वो अपने लैपटॉप पर देख रहा होता है। अब जैसे ही जयश्री अपने कपड़े बदलकर बाहर आती है और उसे रिपेयर के बारे में पूछती है तो साजन कहता है कि किसी ने आपका अकाउंट हैक कर लिया है जिस वजह से प्रॉब्लम हो रही है, लेकिन थोड़ी देर में ये सब कुछ सही हो जाएगा। लेकिन थोड़ी ही देर में साजन की नियत बदल जाती है और वो जयश्री से गंदी गंदी बातें करने लगता है कि आप घर पर अकेली हैं और आपके पति साथ नहीं है और हो सकता है कि आप अकेलापन महसूस कर रही हो और इसका मतलब तो यही होता है कि आपने अपनी हवस को पूरी करने के लिए पॉर्न साइट का इस्तेमाल किया। साजन की ये अश्लील बातें सुनकर जयश्री उस पर भड़क जाती है और उसे भला बुरा सुनाने लग जाती है कि मैं एक टीचर हूँ, मुझे अपनी इज्जत प्यारी है और तुम जैसा सोच रहे हो मैंने वैसा कुछ भी नहीं किया। वेल इसी के साथ सीन चेंज होता है और हम गिरी को देखते हैं जिसकी दारू पार्टी फिलहाल खत्म हो चुकी है और वो अपने घर पर लौट रहा होता है। उसके दिमाग में कहीं ना कहीं वही बातें चल रही हैं कि जरूर जयश्री किसी आदमी के साथ बात कर रही होगी, जिसे रंगे हाथों पकड़ने के लिए वो घर के सामने से जाने के बजाय पिछले दरवाजे से एंटर करता है और जाकर देखता है कि जयश्री किसी अनजान आदमी के साथ बात कर रही है और वो चुपचाप वहां खड़ा होकर सारी बातें सुनने लगता है।
अब यहाँ साजन अपने दिल की बात जयश्री से शेयर करता है कि जब मैंने तुम्हें देखा था तो पहली ही नजर में मैं तुम्हें पसंद करने लगा था, और जब डर के मारे जयश्री उसे घर से बाहर निकालने की कोशिश करती है तो साजन उसे जबरदस्ती रोककर ब्लैकमेल करने की कोशिश करने लगता है। और यही नहीं, वो एक सॉन्ग प्ले करके जयश्री को जबरदस्ती नाचने के लिए मजबूर करता है, जिससे जयश्री को बहुत गुस्सा आता है और वो उसे ताने मारते हुए कहती है कि मैं तुम्हारे बाप की नौकर नहीं हूँ जो तुम्हारे इशारों पर नाचूंगी, और कहती है कि मैं एक टीचर हूँ और एक अच्छी पत्नी जिसे अपना फर्ज निभाना अच्छे से आता है। मैं तो बस इस मुश्किल में फंस गई थी, इसलिए हेल्प करने के लिए मैंने तुम्हें कॉल किया, लेकिन मुझे नहीं पता था कि तुम्हारी नियत इतनी घटिया होगी। अब जयश्री की ये सारी बातें सुनकर बाहर खड़ा गिरी अपनी गलती का पछतावा करता है कि मैंने बिना कुछ देखे और सुने अपनी पत्नी पर शक कर दिया, और उसे एहसास होता है कि उसकी पत्नी कैरेक्टरलेस नहीं बल्कि एक अच्छी माँ और एक अच्छी पत्नी भी है। अब यहाँ जयश्री की बातें सुनकर साजन डर जाता है और किसी के आने की आहट सुनकर घर में ही कहीं छिप जाता है। वहीं गिरी से भी नहीं रहा जाता और वो घर के अंदर आ ही जाता है और अपनी बंदूक लेकर साजन को घर में ढूंढने लगता है। बट अनफॉर्चुनेटली साजन भैया रंगे हाथों पकड़े जाते हैं। गिरी उसे बंदूक का डर दिखाते हुए उस सॉफ्टवेयर के जरिए पॉर्न वेबसाइट का पूरा डाटा क्लियर करने को कहता है, जिसे साजन डर के मारे कंप्लीट कर देता है। और अब आखिर में गिरी साजन को पुलिस के हाथों पकड़वाने की धमकी देता है, तो साजन उल्टा जयश्री पर आरोप लगाते हुए कहता है कि जयश्री मैडम ने ही मुझे रात को कॉल करके अपने घर बुलाया। ये सुनकर जयश्री उसको जोर का थप्पड़ लगाती है और गुस्से में आकर उसका लैपटॉप भी फोड़ देती है। इसके डर से साजन अपना सामान के साथ साथ उस घर को भी छोड़कर भाग जाता है। अब साजन के जाते ही जयश्री गिरी को ताने मारते हुए डांटने लगती है कि ये जो भी हो रहा है, ये जो भी हो रहा है उसका कारण तुम हो, क्योंकि अब तक तुमने मुझे शक की नजर से देखा और हर वक्त मेरे ऊपर नजर रखी और किसी चीज में मेरी आज तक मदद नहीं की। वो कहती है कि अगर किसी शादीशुदा औरत की जिंदगी में कोई प्रॉब्लम आती है तो सबसे पहले उसके पति का फर्ज होता है कि वो उसे उस मुश्किल से बाहर निकाले। अगर तुम मुझ पर शक ना करते तो मैं इस मुश्किल में फंसने के बाद तुमसे ही मदद मांगती, लेकिन अफसोस मेरी जिंदगी में तुमने कभी मेरी मदद की ही नहीं और कभी भी एक अच्छे पति बनकर तुम मेरे सामने पेश नहीं आए। अब जयश्री की सारी बातें सुनने के बाद गिरी को फिर से अपनी सारी गलती का एहसास हो जाता है और वो मन ही मन खुद को कोसने भी लगता है। कुछ दिन बीत जाते हैं और जयश्री दिया को समझाते हुए कहती है कि तुम्हें कंप्यूटर और इंटरनेट का इस्तेमाल सिर्फ अपनी चीजों के लिए करना चाहिए, बाकी तुम्हें ये सारी चीजें भूल जानी चाहिए। इसके बाद हम इस मूवी का लास्ट सीन देखते हैं जिसमें जयश्री गिरी से पूछती है, क्या अब भी तुम मुझ पर शक करते हो? जवाब में गिरी मुस्कुराते हुए उसे हक कर लेता है, क्योंकि अब गिरी के बिहेवियर में बहुत बदलाव आ चुका है, क्योंकि जयश्री ने उसकी आंखें खोल दी हैं और उसे अपनी गलती का एहसास भी करा दिया। इसके बाद इनकी जिंदगी में फिर से खुशियां लौट आती हैं। तो इसी के साथ जाते जाते हमें इस मूवी में एक मैसेज मिलता है कि हर साल हमारे देश में लाखों लोगों को पॉर्न साइट के जाल में फंसा कर साइबर क्राइम का शिकार बनाया जाता है और साथ ही साथ उनसे अच्छे खासे पैसे भी लूटे जाते हैं, जिनसे सतर्क रहना हमारी जिम्मेदारी है। और इसी तरह के ग्रेट मैसेज के साथ मूवी का होता है दी एंड। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, मूवी अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, अपना ख्याल रखें and finally thanks for watching.